Hi everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में हम लोग एक मोस्ट इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं जो उत्तराखंड की बीएससी Paramedical काउंसलिंग के रिगार्डिंग रहने वाला है। तो हम लोग ये देखेंगे कि लास्ट ईयर 2023 में जो काउंसलिंग हुई थी फाइनल राउंड तक, तो उसमें जो Cutoff Rank है वो कितनी गई थी, यानी कि हर कैटेगरी के अंदर कितनी रैंक तक जो है गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट किया गया था। ठीक है, एंड आप वीडियो खत्म करने के बाद खुद बिलीव नहीं कर पाओगे कि इतनी ऊपर जो रैंक है वहां तक जो है मतलब गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता है। मतलब बहुत ज्यादा रैंक होने पर भी जो है आपको गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो सकता है जिसकी आप एक्सपेक्टेशन नहीं रख पाओगे। ठीक है, तो अगर मान लो आपको ऐसा लगता है कि भाई मेरी रैंक ज्यादा है, मेरी कैटेगरी ये है, जो जो भी आपकी कैटेगरी में जो भी रैंक है, अगर आपको लगता है कि वो ज्यादा है तो इस वीडियो को एक बार पूरा देख लेना ताकि आपको जो है एक होप मिल पाए कि भाई आपको कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा। Because हर साल यही होता है कि Paramedical में जो है काफी कम मार्क्स पर भी जो आ, कम मार्क्स पर भी क्या है उत्तराखंड में आपको जो गवर्नमेंट कॉलेज है वो अलॉट हो जाता है। अब इसके पीछे देखो आ, क्या रीजन है मैं बताता हूँ। दो बड़े मेजर रीजन है। पहला तो ये है कि बीएससी Paramedical में जो कैंडिडेट्स होते हैं वो कंपेरेटिवली कम होते हैं, मतलब जो आपका BSc Nursing कोर्स है। ठीक है, तो BSc Nursing कोर्स में ज्यादा नंबर ऑफ कैंडिडेट्स होते हैं क्योंकि उस कोर्स की डिमांड ज्यादा है, उसमें भीड़ ज्यादा होती है। एंड बीएससी Paramedical में जो बच्चे हैं वो काफी कम रहते हैं उसके कंपैरिजन में, मतलब बच्चे कम फॉर्म फिल करते हैं, कम एग्जाम देने जाते हैं, तो ऐसा कुछ पहला रीजन हो सकता है। ठीक है, और दूसरा सबसे बड़ा रीजन ये है कि जो आपका बीएससी Paramedical का फीस स्ट्रक्चर है वो थोड़ा सा ज्यादा है गवर्नमेंट कॉलेजेस का भी as compare to other courses, जैसे कि आपका BSc Nursing हो गया। तो BSc Nursing में जहां पर आपकी एक साल की फीस लगभग बारह से चौदह हजार रुपए के बीच में है गवर्नमेंट कॉलेज में, वहीं पर अगर आप कोई भी बीएससी Paramedical कोर्स करते हो तो उसकी जो फीस है लगभग लगभग एक साल की पचास हजार रुपए है गवर्नमेंट कॉलेज की। तो बहुत सारे बच्चे इस वजह से भी पीछे हट जाते हैं बीएससी Paramedical में एडमिशन लेने के लिए। ठीक है, तो यहां पर देखो आ, हम लोग डिस्कस करेंगे कि भाई पिछले साल तक पिछले साल जो है Cutoff Rank कितनी गई थी एंड उसके बेसिस पर आपको पता चल जाएगा कि भाई आपको इस साल जो है अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग क्या काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ठीक है, एंड अगर आप जो है मेरी पर्सनलाइज गाइडेंस लेना चाहते हो काउंसलिंग में, अगर आप मेरी पर्सनल हेल्प लेना चाहते हो और आप चाहते हो कि आप मेरी मेंटरशिप के अंडर जो है अपनी काउंसलिंग करवाओ, कि आपको अगर नहीं पता कि कौन से कोर्सेज को करना अच्छा है, कौन से कोर्सेज को करना अच्छा नहीं है, किसका स्कोप अच्छा रहेगा, उसके बेसिस पर अगर आप काउंसलिंग में मेरी हेल्प लेना चाहते हो एंड चाहते हो कि भाई कि आपको अपनी रैंक के अकॉर्डिंग जो है मैक्सिमम चांसेस हो पाए गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के, एक अच्छा कोर्स मिलने के गवर्नमेंट कॉलेज में, तो आप जो है मेरे मेंटरशिप बैच में एनरोल कर सकते हो। उसमें एनरोल करने के जो चार्जेस हैं वो रुपीज टू हंड्रेड नाइनटी सेवन है। एंड अगर आपको एनरोल करना है मेंटरशिप बैच में काउंसलिंग प्रोसेस के लिए तो आप मुझे टेलीग्राम पर जो है मैसेज कर सकते हो। टेलीग्राम आईडी आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी, तो इस पर आप मेरे को मैसेज करके अपनी रैंक बता सकते हो और अपनी कैटेगरी बता सकते हो और आपका जो भी कोर्स है। तो बीएससी Paramedical वाले बीएससी Paramedical के लिए पूछ सकते हैं, या अगर आपने BSc Nursing, एएनएम, जीएनएम जिसका भी एग्जाम दिया है तो कोर्स का नाम बता के, अपनी रैंक बता के और जो अपनी कैटेगरी है वो बता के आप मेरे से कंफर्म कर सकते हो।
कि आपके चांसेस हैं या नहीं है। तो अगर आपके चांसेस होंगे तभी आप ग्रुप में एनरोल कर सकते हो, अदरवाइज मैं आपको मना कर दूंगा, ठीक है। तो ग्रुप में एनरोल करने के लिए टेलीग्राम पर आप मुझे मैसेज करोगे, आपको जो है मैं बता दूंगा कि भाई आपके चांसेस हैं। तो अगर आपके चांसेस होंगे मैं आपको क्यूआर कोड सेंड करूंगा, आप मुझे पेमेंट करके स्क्रीनशॉट भेज के ग्रुप में ऐड हो सकते हो एंड मेरे से आप पर्सनली कॉन्टेक्ट कर सकते हो, मैं आपको अपना मोबाइल नंबर शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो चलो अब स्टार्ट कर लेते हैं। तो पिछले साल जो है देखो लास्ट ईयर क्या हुआ था कि चार राउंड्स आपके हुए थे। फर्स्ट राउंड काउंसलिंग का हुआ था, सेकंड राउंड हुआ था, थर्ड राउंड हुआ था और फोर्थ राउंड हुआ था, ठीक है। तो फोर्थ जो लास्ट राउंड हुआ था उसके अकॉर्डिंग हम देखेंगे कि लास्ट राउंड में जो है कट ऑफ यहाँ पर कितनी गई थी, ठीक है। तो पहले हम लोग यहाँ पर बात करते हैं जनरल कैटेगरी की, ठीक है। तो जनरल कैटेगरी में जो ओपन कोटा होता है पहले हम उसकी कट ऑफ की बात करेंगे, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हो ये जो कैंडिडेट है इनकी रैंक आप देख सकते हो 854 है, ठीक है। ये वाला जो कॉलम है ये किसका है, रैंक का है। पहला पहला कॉलम रोल नंबर का है, फिर रैंक का है, फिर नेम का है। तो रैंक अगर आप देखोगे तो रैंक इनकी कितनी है, 854 है। इनका नाम क्या था, ऋतिक पंवार, ठीक है। ये मेल कैंडिडेट है, जनरल कैटेगरी इनकी थी और इनका जो डोमिसाइल है उसके आगे यस लिखा है, मतलब इनके पास उत्तराखंड का डोमिसाइल था, ठीक है। और उसके बाद जो है यहाँ पर ये जो टोटल मार्क्स लिखे थे, टोटल मार्क्स आप देख सकते हो इनके कितने मार्क्स हैं, 11 नंबर है, ठीक है ना। कितने मार्क्स हैं, 11 नंबर है। और इनका जो टेंथ और ट्वेल्थ है वो दोनों उत्तराखंड से हुआ था, तो टेंथ और ट्वेल्थ स्टेट में क्या लिखा, उत्तराखंड लिखा। और इसके बाद यहां पर देखोगे ऑप्टेड प्रेफरेंसेस और ऑप्टेड कॉलेज, तो इन्होंने कौन सा इनको कॉलेज मिला था, ऑप्टेड कॉलेज, इन्होंने ये सारे कॉलेजेस फिल करे थे, ये पूरी लिस्ट है। इसके आगे जो है इनकी कैटेगरी लिखी है जिसको मैंने अभी हाईलाइट करा हुआ है, you are open general category में ओपन कोटा। और ये जो अगला कॉलम आप देख रहे हो वो किसका है, अलॉटेड कॉलेज का, ठीक है। तो अलॉटेड कॉलेज जब आप यहां पर देखोगे तो क्या लिखा हुआ है, BMRIT government Doon medical college Dehradun, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हो BMRIT इनको जो कोर्स है वो मिला हुआ है, bachelor in medical radiology and imaging technology. तो ये जो कोर्स है ये इनको गवर्नमेंट वाले दून मेडिकल कॉलेज में मिल गया था स्टेट कोटा के थ्रू। और यहां पर इनका जो अलॉटेड प्रेफरेंस नंबर है थर्ड नंबर है। कहने का मतलब है इन्होंने जितनी चॉइसेस फिल करी थी, ये देख सकते हो, ये इनकी सारी चॉइसेस है। टोटल कितनी चॉइसेस हैं, I think five choices हैं, ठीक है। तो टोटल फिफ्थ फाइव चॉइसेस में से इनको थर्ड नंबर वाला जो इन्होंने चूज करा था BMRIT government Doon medical college, वो इनको मिल गया था। अब आपने देखा कि इनके मार्क्स कितने थे, सिर्फ और सिर्फ 11 नंबर थे और 11 नंबर पे 854 रैंक थी और जनरल कैटेगरी में आप सोचो इनको कॉलेज अलॉट हो गया था, ठीक है। तो लग रहा होगा ना कितनी ताज्जुब की बात है कि भाई 11 नंबर पे जो कॉलेज मिल गया, ठीक है। तो उसके बाद देखो यहाँ पर नेक्स्ट है जनरल कैटेगरी में ओपन कोटा देख लिया। अब हम एक बार वुमेन कोटा की बात करेंगे, ठीक है।
तो देखो जनरल कैटेगरी में वुमेन कोटा में आप देख सकते हो यहाँ पर आ, ये तो आपका जो है ये प्राइवेट वाला कॉलेज है, गवर्नमेंट देख लेते हैं हम लोग। तो ये है गवर्नमेंट, ठीक है। तो देख सकते हो इनकी जो रैंक है वो कितनी है, 538 है। इनका जो नाम है वो है काजल बोरा, फीमेल कैंडिडेट है, जनरल इनकी कैटेगरी है, वुमेन कोटा उत्तराखंड का है और इनका डोमिसाइल के आगे यस लिखा हुआ है। इनके मार्क्स कितने थे, 29 थे, टेंथ और ट्वेल्थ इनका उत्तराखंड से था, ठीक है। और ये इनकी कॉलेजेस की लिस्ट है 1 2 3 4 5 6, इन्होंने सारे फिल कर दिए थे गवर्नमेंट के। और इनको जो अलॉट हुआ था वो क्या हुआ था, बीएससी एमएलटी हुआ था, मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी वाला जो कोर्स होता है Paramedical का, वो इनको मिल गया था। कहां पर मिला था, गवर्नमेंट दून मेडिकल कॉलेज देहरादून में मिल गया था, ठीक है। तो अब आपने देखा कि भाई यूआर वुमेन कोटा से 538 रैंक पर लगभग 27-28 नंबर थे इनके, सॉरी 29 मार्क्स थे, तो इस पर मिल गया था। अब आगे बात करते हैं हम यहाँ पर ओबीसी कैटेगरी की, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ओबीसी कैटेगरी की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो ओबीसी में पहले हम ओपन कोटा की बात करते हैं। तो देखो ओबीसी ओपन कोटा यहाँ पर नहीं दिखा रहा है, इसका मतलब ये हो सकता है कि ओबीसी ओपन कोटा की जो सीट्स हैं वो थर्ड राउंड में खत्म हो गई होंगे। एक बार ओबीसी वुमेन कोटा और देख लेते हैं, ठीक है, अदरवाइज मैं आपको वो जो है वहां से दिखा दूंगा, थर्ड राउंड वाली जो लिस्ट आई थी उससे दिखा दूंगा। तो ओबीसी में भी नहीं दिखा रहा है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर एससी कैटेगरी में एक बार चेक कर लेते हैं कि क्या एससी कैटेगरी में ओपन कोटा है, उसमें भी नहीं है, ठीक है। एक बार ईडब्ल्यूएस को एक बार चेक कर लेते हैं यहाँ पर, ईडब्ल्यूएस ओपन कोटा, हाँ ठीक है। तो देखो ईडब्ल्यूएस ओपन कोटा में यहाँ पर दिखा रहा है, यहाँ पर इनका जो नाम है वो है अंजलि रावत, ठीक है। इनकी जो रैंक है वो कितनी थी, 750, ठीक है। तो अंजलि रावत 750 इनकी रैंक थी, ईडब्ल्यूएस इनका कोटा था और उत्तराखंड का डोमिसाइल था। इनके मार्क्स जो थे वो थे 24, उत्तराखंड से इन्होंने टेंथ और ट्वेल्थ किया था। और ईडब्ल्यूएस ओपन से जो है इनको जो कॉलेज यहाँ पर अलॉटेड कॉलेज की लिस्ट में आप देख सकते हो, ठीक है, इनका शायद अपग्रेड हुआ था क्योंकि प्रीवियस राउंड का इनका अलॉटमेंट डिटेल लिखा है। तो पहले जो इनके इन्होंने राउंड में पार्टिसिपेट करा होगा इनको बीएससी एमएलटी मिला हुआ था गवर्नमेंट दून मेडिकल कॉलेज में, लेकिन बाद में इन्होंने जो है यहाँ पर अपग्रेड करवा लिया था और इनको बाद में क्या मिल गया था, बीएमआरआईटी मिल गया था, वीसीएसजी वाला जो कॉलेज आपका श्रीनगर में, ठीक है। तो Veer Chandra Singh Garhwali government paramedical college जो है इसमें स्टेट कोटा के थ्रू जो है इनको मिल गया था। तो आप देख सकते हो यहाँ पर इतनी जो है यहाँ पर कट ऑफ गई थी, ठीक है। तो बाकी जो कैटेगरीज हैं वो हम थर्ड राउंड की जो ब्रॉड ये ब्रॉड शीट आई थी, थर्ड राउंड की जो मेरिट लिस्ट आई थी उसके अकॉर्डिंग हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर ओबीसी वाला कैटेगरी देखेंगे। तो ओबीसी कैटेगरी में हम ओपन कोटा को एक बार सर्च करते हैं और यहाँ पर देखते हैं कि भाई कितनी गई थी Cutoff Rank, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो, अब देखो ऐसा लग रहा होगा आपको कि भाई लास्ट राउंड में जनरल कैटेगरी में इतने कम मार्क्स में मिल गया, लेकिन ओबीसी वगैरह में जो है थोड़ी ऊपर मतलब थोड़े ज्यादा मार्क्स पे अलॉट हुआ। तो ऐसा इसलिए हुआ होगा क्योंकि लास्ट राउंड में जो सीट बची होगी जनरल कैटेगरी की, तो उसमें जनरल कैटेगरी की कैंडिडेट ने ही अप्लाई कर दिया होगा, किसी और ने हो सकता है ना अप्लाई किया हो, इस वजह से जो है इलेवन मार्क्स पे भी जनरल कैटेगरी में कॉलेज मिल गया था, ठीक है। तो अब यहाँ पर ओबीसी कैटेगरी में ओपन कोटा ये देखते हैं, ठीक है। तो इनका जो नाम है वो है विवेक कुमार, 725 इनकी रैंक थी। इनके जो मार्क्स थे कितने थे, 25 थे। टेंथ ट्वेल्थ इन्होंने उत्तराखंड से किया था। और इनका जो अलॉटेड कॉलेज है या अलॉटेड कोर्स जो है वो क्या है, BSc OTT operation theatre technician वाला जो कोर्स है वो इनको मिला था कहां पर, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हल्द्वानी में, ठीक है। तो ओबीसी में आप देख सकते हो स्टेट कोटा से कितनी गई है कट ऑफ, यहाँ पर 725 रैंक गई है। अब इसी तरीके से एक बार हम क्या करते हैं, ओबीसी में एक बार वुमेन कोटा की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो वुमेन कोटा में एक बार देख लेते हैं, यहां पर ये जो Cutoff Rank गई है वो गई है 719। तो 719 रैंक पर इनका नाम था प्रीति, ओबीसी कैटेगरी थी, डोमिसाइल इनका उत्तराखंड का ही था। टोटल मार्क्स इनके 25 थे, टेंथ ट्वेल्थ उन्होंने उत्तराखंड से किया था। ओबीसी वुमेन अलॉटेड कैटेगरी है इनकी, और जो अलॉटेड कॉलेज है, ठीक है, ये आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है अलॉटेड कॉलेज। तो अलॉटेड कॉलेज कौन सा था, बीएससी एमएलटी, इनको मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी मिल गया था गवर्नमेंट दून मेडिकल कॉलेज देहरादून में, ठीक है ना। तो देख सकते हो ओबीसी में आपकी कट ऑफ इतनी गई थी वुमेन कोटा वाली, ठीक है। अब उसके बाद हम लोग बात करते हैं यहाँ पर ईडब्ल्यूएस की, ठीक है। ईडब्ल्यूएस में तो हमने बात कर ही ली है, एक बार एससी की बात कर लेते हैं, एससी कैटेगरी में कितनी गई थी। तो एससी कैटेगरी में अगर हम ओपन कोटा की बात करें, ठीक है, तो ये आप देख सकते हो ये रैंक जो है वो कितनी है, 821 है। इनका नाम क्या है, तनुजा, तनुजा रानी, ठीक है, फीमेल एससी कैटेगरी और वुमेन कोटा उत्तराखंड वुमेन, ठीक है। और इनका जो डोमिसाइल है वो उत्तराखंड का ही है। इनके मार्क्स 20 थे और यहाँ पर इलेवन ट्वेल्थ इनका उत्तराखंड, टेन ट्वेल्थ इनका उत्तराखंड से ही था। और इनको जो कोर्स अलॉट हुआ था ये देख सकते हो आप, ठीक है। तो इन्होंने शायद अपग्रेड करवाया होगा क्योंकि पहले इन्हें बीएससी ओटीटी मिला था, तो हो सकता है इनको सही नहीं लगा, उस वजह से इन्होंने अपग्रेड करवाया। और इनको फिर लास्ट जो थर्ड राउंड था मतलब उसमें इनको जो कोर्स मिला था वो बीएमआरआईटी मिला था, और कहां पर मिला था, गवर्नमेंट Paramedical कॉलेज हल्द्वानी में मिला था, ठीक है। तो ये हो गई बात एससी कैटेगरी में ओपन कोटा में। अब एक बार यहाँ पर एससी कैटेगरी वुमेन कोटा में बात कर लेते हैं, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पर इन इनका नाम है दिया शर्मा, 824 इनकी रैंक थी और उत्तराखंड से इन्होंने टेन ट्वेल्थ करा, डोमिसाइल भी उत्तराखंड का ही है। और इनको जो मिला था BMRIT Veer Chandra Singh Garhwali Garhwali government paramedical college, ठीक है। तो इनको जो बीएमआरआईटी गवर्नमेंट कॉलेज में अलॉट हो गया था। और उसके बाद यहाँ पर हम बात कर लेते हैं एसटी कैटेगरी में, ठीक है। बाकी सारी कैटेगरीज तो हमने देख ही ली है। एसटी कैटेगरी में एक बार और देख लेते हैं, एसटी कैटेगरी में ओपन कोटा से कितनी गई थी कट ऑफ, ठीक है। तो ये यहाँ पर आप देख सकते हो एसटी कैटेगरी में ये जो रैंक Cutoff Rank गई है वो गई है 847, ठीक है। तो 847 पे इनका नाम था शुभम सिंह राणा और मेल कैंडिडेट है ये, और इनके मार्क्स टोटल थे 18, 18 मार्क्स पर इनको जो है आप देख सकते हो कौन सा मिल गया था, ये अलॉटेड कॉलेज में लिखा हुआ है यहाँ पर बीएससी एमएलटी मिल गया था, मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी, कहां पर, गवर्नमेंट दून मेडिकल कॉलेज में, ठीक है ना।
और ठीक है, तो ये हो गया। और मुझे नहीं लगता कि एसटी में यहाँ पर वुमेन कोटा की कोई सीट है और नहीं है, ठीक है। एसटी कैटेगरी में वुमेन कोटा की कोई सीट्स नहीं है, इस वजह से यहाँ पर उसका कोई डेटा नहीं है। तो I hope आपको एक अच्छे से आइडिया मिल गया होगा कि भाई कट ऑफ जो है कहाँ तक जा सकती है, कितनी कम मार्क्स पर कट ऑफ जा सकती है, ठीक है ना। तो देखो मैंने आपको मेन रीजन यही बताया कि भाई कट ऑफ कम जाने के मेन रीजन तो वही फीस वाला है कि पैरामेडिकल कोर्स करने की फीस ज्यादा है। तो बहुत सारे बच्चों को ये चीज नहीं पता होती कि भाई पैरामेडिकल कोर्स हमने करवाने जा रहे हैं, करने जा रहे हैं। तो जब वो एडमिशन के लिए जाते हैं, काउंसलिंग हो जाती है, जब उनके एडमिशन लेटर मिल जाता है उनको, तब उन्हें पता चलता है कि फीस जो उनको पे करनी है अराउंड फिफ्टी थाउजेंड के आसपास करनी होती है, फोर्टी फाइव से फिफ्टी के बीच में रहती है। तो फिफ्टी थाउजेंड आपकी फीस हो गई। तो हो सकता है कि भाई इतनी फीस हर किसी के लिए इतनी ज्यादा अफोर्डेबल ना हो, तो बच्चे सोचते हैं कि भाई हम एक और साल ड्रॉप ले लेंगे, इसको छोड़ देते हैं अभी और हम नर्सिंग ही करेंगे, क्योंकि नर्सिंग में उनको ऐसा लगता है कि उससे ज्यादा बेटर स्कोप है। और सच में ऐसा है, क्योंकि BSc Nursing करने के बाद आपके पास गवर्नमेंट अपॉर्चुनिटीज काफी ज्यादा रहती हैं, लेकिन बीएससी पैरामेडिकल में नहीं रहती। बीएससी पैरामेडिकल में आप प्राइवेट जॉब्स में ही ज्यादातर जा सकते हो और या फिर अपना कुछ बिजनेस वगैरह उस फील्ड में कर सकते हो, ठीक है। तो इस वजह से बच्चे जो है बीएससी पैरामेडिकल छोड़ देते हैं। तो I hope ये चीज आपको थोड़ा सा समझ आ रही होगी। तो ये है कि भाई अगर आपकी कितने भी कम मार्क्स हो, आप काउंसलिंग के लिए अगर आप एलिजिबल हो तो आप काउंसलिंग में जरूर पार्टिसिपेट करें, आपको कॉलेज मिल सकता है, ठीक है। और मैंने ऑलरेडी बता दिया कि भाई अगर आपको मेरी काउंसलिंग में हेल्प चाहिए तो वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बता दिया था कि आप मुझे टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं मेरे पर्सनल मेंटरशिप बैच में एनरोल करने के लिए, जिसका charge rupees two hundred and ninety seven है। तो लास्ट राउंड तक जब तक आपको जो है एक सेटिस्फैक्ट्री कॉलेज या कोर्स अलॉट नहीं हो जाता तब तक मैं आपको हेल्प करूंगा, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही तो प्लीज इसको जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि जैसे ही काउंसलिंग स्टार्ट हो आपको नोटिफिकेशन दे दिया जाएगा। Okay, so thank you and have a nice day.